हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूटीब चनल एक्जाम हेल्प में आज की वीडियो में बात कने वाले हैं इंडिया जी के, हपी जी के और क्रंट फेर के 30 कोश्चन क्रंट फेर के जितने भी कोश्चन अपने इस वीडियो में इंक्लूड किया हैं वे सभी अपरेल मंत के हैं देखिए जितने भी कंडिडेट आने वाले समय में HPPSC और HPSC के दुबारा कंड़क्ट करा जाने वाले एक्जाम में अपेर होने वाले हैं उन सभी के लिए ये वीडियो काफी एलफुल होने वाला है आज की वीडियो का पहला कोश्चन है शाहन जहान ऑने किसे अफगाने शेर का नाम दिया था देखिए इस कोश्चन का राइट अंसर है मानसीया मानशियां के बारे में आपको कुछ बेसिक जानकारी होने चीए जैसे कि मानशियां कि रियासत के शाषख थे ये शाहन καιा के दुवारा अफगाने शेर का नाम क्यों दिये गया था देखिए मानशियां 1635 इसवी के दुरां गुलेर के शाषख थी और इन्होंने 1641 और 42 इसवी के दुरान माउंट कोट और तारागड किले पर कबजा करने में मुगलों की साहिता की दी जिसके कारण शाहन जाने ने अफगाने शेर का नाम दिया देखी यहां से इस प्रकार से भी कोशन पूचा जा सकता है शाहन जाहन की मदद मानसिया ने किन दो किलों को जितने में की थी या फिर माउंट कोट और तारागड किले पर विजे पाने में शाहन जाहन की मदद किस शाशक ने की थी बात करते हैं अब नेक्स्ट कोशन की सुकेत स्टेट की स्थापना किस ने की देखिए सुखेत स्टेट की स्थापना वीर सेन के द्वारा की गई थी कब की गई थी? सासो पैंससट इसवी के दुरान देखे ये डेड़ आपको याद रखनी किसान प्रशिक्षन केंदर कांस थीते? इस कोशन का राइट अंसर है मशोबरा तथा सुन्दनगर मशोबरा शिमला डिस्टिक्ट में स्थिते है जबकि सुन्दनगर मंडी डिस्टिक्ट में स्थिते है HRTC की स्थापना कब हुई? देखिए HRTC की फुलफॉर में हिमान्चल रूड ट्रांस्पोर्ट कॉर्परेशन और इसकी स्थापना उनिस्टो चोतर इस्वी के दोरान की गई थी 1620 में किस मुगल शाष्ट के सेनापती ने कांगडा के किले पर कबजा किया? इस कोशन का रॉइट अंसर है नबाब अली खान देखिए मुगल शाष्ट के सरप्रतम 1620 इसवी के दोरान कांगडा के किले पर कबजा करने में सफल रहे थे और मुगलों ने जुए 1620 इसवी से 1783 इसवी तक कांगडा किले पर शाष्ट किया बात करते हैं नेक्स्ट कोशन की हिमाले की अजनता कि समट को कहा जाता है? इस कोशन का रॉइट अंसर है ताबो मट और ये कोशन जो है काफी इंपोर्टन्ट है देखिए ताबो मट के बारे में आपको कुछ बेसिक जनकारी होने चीए जैसे की ताबो मट कहां पर स्थित है और इसे क्यों हिमाले की अजनता का जाता है? ताबो मट लाओर स्पीती में स्पीती गाटी में ताबो नामक गाओं में स्थित है और ताबो मट में दिवारों पर चितर और मुर्थियं बनाए गी है और यहाँ पर पुराने धर्म गरंत और पांडू लिपिया है और ताबो मट के चितर अजन्ता के चितरों से मेल खाते हैं जिसके कारण ताबो मट को हिमाल्या की अजन्ता का जाता है देखे यह थी ताबो मट के बारे में कुछ इंपोर्टेट जानकारी जो कि आपको याद रखनी है चिप को आंदोलन चमबा में किसने शुरू किया इस क्वेशन का राइट असर है कूल बोशन उपा मान्यू चिप को आदोलन की बात गरें तो सबसे पहले इसकी शुरूवात कब होई थी देखे इसकी शुरूवात 1903 को होई थी और कहा होई थी उत्राखंड में होई थी वहाँ पर कुछ मैलाओं ने पेड़ों को बचाने के लिए इस आदोलन की शुरूवात की थी तारीक एरियासत सिर्मोर नामक पुस्तक की लेकक कोन है इस क्वेशन का राइट अंसर है कवर रणजोर सीहा रेणु का रिष्टे मेरिशी जमदंगनी की क्या लगती थी देखे ये क्वेशन काफी ईजी है और मुझे उमीद है इस क्वेशन का अंसर आपको मालूम है और इस क्वेशन का सही अंसर है पतनी और रेणु का परशुराम की मा लगती थी ये भी आपको याद रखना है इस क्वेशन का राइट अंसर है बाहरी हिमाल्या देखे ये क्वेशन भी काफी इंपोर्टेंट है और कई वार एक्जाम में इस प्रकार से क्वेशन पूछा जा चुका है जैसे कि कोई डिस्टिक या फिर डिस्टिक में सीट कोई स्थान किस परवत श्रेनिक शेतर में पड़ता है देखे हिमाजल को तीन परवत श्रेनिक शेतर में डिवाइड किया गया है बारी हिमालेक शेतर, आंत्रिक हिमालेक शेतर और ब्रियद हिमालेक शेतर अब हम बात करते हैं कि किस परवत श्रेणी क्षेतर में कौन सा जिला या फिर कौन सा क्षेतर पड़ता है तो देखिए बारी हिमाले क्षेतर में कांगड के कुछ भाग हमिरपूर बिलासपूर उन्ना मंडी सोलन और सिर्मौर शामिले और आंत्रिक हिमाले में सिर्मौर की रेणू का थसील, मंडी के चचेउट तता करसोग, डलहौजी, शिम्बला, चूड़दार और कुलू गाटी स्थिते हैं जबकि ब्रियद हिमाले में चम्बा की पांगी गाटी, किनौर और लाहुल स्थिते हैं जबकि ये सबी क्षेतर आपको याद रखने की कौन सा क्षेतर किस प्रवत श्रेणी में पड़ता हैं बात करते हैं नेक्स्ट कोशन की पालों ने अपनी राजनितिक शक्ती किन के हाथों गवाई तो देखे इस कोशन का राइटन सरे सेन पालों की बात करें तो देखिए पालों का शाषन मुख्या रूप से पुर्वी भारत में पश्रिम बंगाल में था और पाल वंश के संस्थापक थे गोपाल और इन्होंने 750 इस वी के दौरान पाल वंश की स्थापना की थी किस वर्ष वासको डिगामा का जहाज काली कट पहुंचा तो देखिए ये कोशन कई वार एक्जाम में पुछा जा चुका है और इस कोशन का राइटन सरे 1498 इस वी और वासको डिगामा से एक दूसरा कोशन बन सकता है कि वासको डिगामा के जहाज का क्या नाम था तो देखिए इनके जहाज का नाम हेक्टर था जो की पहली बार भारत के कालिकट तट पर पहुंचा था और वासको डिगामा पुर्तगाल के निवासी थे नीमन में से किसे सफेद कोईला भी का जाता है नीमन मैंसेक इस राज्य में विधान सवा में अनसोचित जन जातियों के लिए अरक्षन प्रदान नहीं किया गया है संपूरण विश्य में प्रतिबर्ष मानव अधिकार दिवस कब मना याता है तो देखे ये कोशन भी कई वार एक्जाम में पुचा जा चुका है और इस कोशन का राइटन सरह है 10 दिसंबर आरबियाई का प्रतम भारतिया गवर्नर कौन था तो देखे ये भी एक most important कोशन है और भारतिया मूल के प्रतम आरबियाई गवर्नर सीडी देशमुक थे और ये 1934 इसवी के दोरान आरबियाई के प्रतम भारतिया मूल के गवर्नर बने थे आरबियाई के बारे में अगर हम बात करें तो यहां से कुछ important fact बन सकते हैं की आरबियाई की स्थापना कब हुई थी आरबियाई की स्थापना 1935 इसवी के दोरान हुई थी और आरबियाई के प्रतम गवर्नर कौन थे तो देखे आरबियाई के प्रतम गवर्नर ओस बोर्न स्मित थे कौन थे ओस बोर्न स्मित राष्ट्रे महिला आयोग की स्थापना की गई तो देखिए राष्ट्रे महिला आयोग की स्थापना संसत द्वारा पारित अदिनियम द्वारा की गई थी इन में से कौन सी नगद फसल नहीं है तो देखिए गन्ना कपास और जोट नगदी फसल है जबकि गहूं नगदी फस नहीं है बारत में स्युक्त संसदिया सत्र की अधिक्षता कौन करता है देखे इस क्वेशन का राइट अंसर है लोकसभा स्पिकर लोकसभा स्पिकर भारत में स्युक्त संसदिया सत्र की अधिक्षता करता है घडपा स्थलों की अधिक्तम सघंता थी तो देखे इस क्वेशन क तो देखे हडपा स्थलों की सबसे अधिक अवादी सिंदु और उसकी साइक नदी के मैदानों में थी अब हम बात करेंगे करंट अफेर के कोश्चन की हाली में इश्याई कुष्टी चेंपिनिशिप 2019 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है देखे इस question का right answer रहे इरान इरान पहले स्थान पर चीन दूसरे और जपान तिसरे स्थान पर रहा है यहां से question बन सकता है इस शेकुष्टी championship 2019 का आयोजन कहां किया गया तो देखे इसका आयोजन चाइना में किया गया इस championship में बारत का कौन सा स्थान रहा तो देखे इस championship में बारत का आठवा स्थान रहा और भारत ने इस championship में कुल 16 पदक जीते बारत की और से एक मातर gold medal बजरंग पूनिया ने जीता यह हैं बजरंग पूनिया हाली में जारी report के अनुसार 14 सबसे बड़ा सेने खर्च करने वाला देश कौन बना इस question का right answer है बारत देखे बारत हाली में 14 सबसे बड़ा सेने खर्च करने वाला देश बना है इसके अलावा अमेरिका पहला चीन दुसरा और साउधी अर्ब तीसरा सबसे बड़ा सेने खर्च करने वाला देश है हाली में 2019 लंदन मेराथॉन किताब किसने जीता है इस question का right answer है एलियूड कीप चोगे तो देखे इन्होंने लंदन मेराथॉन दो गंटे दो मिंटर 77 सेकिड में कम्प्लीट किये इससे पहले दो गंटे 1 मिंटर 49 सेकिड में मेराथॉन कम्प्लीट करने का विश्व रिकॉर्ड भी इनके नाम पर दर्ज है एलियूड कीप चोगे केनिया मूल के दावक है हाली में दुनिया की पहली मलेरिया वैक्सीन कहां लौँच की गई तो देखे इस question का right answer है मलावी हाली में एश्याई सनुकर टूर खिताब भारतिय मूल के खिलाडी पंकज अडवानी ने जीता है और इश्याई सनुकर टूर का आयोजन कत्तर की राजदानी दोहा में किया गया है ये हैं पंकज अडवानी हाली में रविंदरनाथ्र टेग और पुर्सकार 2019 से किसे समानित किया गया है तो देखिए हाली में रविंदरनाथ्र टेग और पुर्सकार 2019 से समानित किया गया है ये हैं रविंदरनाथ्र टेग और पुर्सकार से समानित किया गया है हाली में विश्यव पुस्तक दिवस कब मनाय गया तो देखिए हाली में विश्यव पुस्तक दिवस 23 अप्रेल को मनाए गया और इस बार के विश्यव पुस्तक दिवस की थीम है Share A Story तो देखिए आपको ये डेट भी याद रखनी है और इस बार के विश्यव पुस्तक दिवस की थीम भी याद रखनी है हाल इमें किस देश नहरमाइन के विश्यव पर विश्यव डाक टिकेट जारी किया इस कोशन का रायट असर है इंडोनेशिया देखिए इंडोनेशिया ने बारत के साथ राजनाइक संबंदों की स्थापना की सत्रवी वर्ष गांड के उपलक्ष पर रमायन के विशेश डाक टिकेट जारी कि हाली में विश्व पृत्वी दिवस कब मनाये गया देखे हाली में विश्व पृत्वी दिवस 22 अप्रेल को मनाये गया और ये है इस बार के विश्व पृत्वी दिवस की थीम बात करते हैं नेक्स्ट कॉशन की हाल ही में बेडमिंटन एशिया चेंपिनशिप किताब किस ने जीता तो देखे इस क्वेशन का राइट असर है कंटो मोमोटा ये हैं कंटो मोमोटा और ये जपान मूल की खिलाडी है और इस बार के बेडमिंटन एशिया चेंपिनशिप का आयोजन चीन में किया गया यदि आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें आज की वीडियो में बस इतना ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में